Hello, a very good afternoon to all of you. SAROKAR SHIKSHAN SANSTHAN की ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। आज की इस क्लास में हम 10 मिनट्स के अंदर गाय की जो प्रमुख नस्लें हैं उनके बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो सभी जल्दी से जुड़ जाइए आज के इस सेशन में। तो गाय की जो प्रमुख नस्लें हैं वो क्या है, आपके पशु परिचर का बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। इससे आपकी एक या दो प्रश्न अवश्य पूछे जाएंगे एग्जाम में। तो चलिए देखते हैं क्या है गाय की प्रमुख नस्लें। तो गाय की प्रमुख नस्लों को हमने क्या किया है, तीन भागों में बांटकर पढ़ा है। गाय की जो प्रमुख तीन नस्लें हैं, सॉरी तीन प्रकार में इसको बांटा है। तीन प्रकार कैसे इनको वर्गीकृत किया है, तो भारत, भारत में जो गाय की नस्लें हैं इनको तीन भागों में बांटकर हम पढ़ने वाले हैं। जिसके अंदर पहला जो भाग है आपका वो है दूध प्रयोजनी नस्लें। दूध प्रयोजनी नस्लों में आपको कुल पांच नस्लों के बारे में पढ़ना है। कौन सी नस्ल है? दूध प्रयोजनी नस्ल। तो दूध प्रयोजनी नस्ल में आपको पांच नस्लों के बारे में पढ़ना है। अब इन दूध प्रयोजनी का अर्थ क्या होता है? दूध प्रयोजनी का मतलब है ऐसी नस्ल, गाय की ऐसी नस्ल जो सिर्फ दूध उत्पादन करती है, जो हमें क्या करती है, सिर्फ दूध देती है, उसे बोलते हैं दूध प्रयोजनी नस्ल। ठीक है, दूसरा जो भाग है हमारा वो है भारवाही नस्ल। दूसरे भाग का क्या नाम है? भारवाही नस्ल, जिसके अंतर्गत आपकी चौदह नस्लें शामिल हैं। तो ये भारवाहक जो नस्ल है या भारवाही नस्ल है, इसका अर्थ क्या होता है? भारवाही का अर्थ होता है वह नस्लें, क्या भारवाही का वह मतलब होता है वह नस्लें जो अपने ऊपर क्या है, भार को उठाकर रखती हैं, जो भार उठाती हैं या बोझा ढोती हैं, उन्हें कहते हैं भारवाही नस्लें। इसमें हमको चौदह नस्लों के बारे में पढ़ना है। ठीक है, तीसरे जो नस्ल का प्रकार है आपका वो है द्विकाजी नस्लें। तीसरी नस्लें कौन सी हैं आपकी? द्विकाजी नस्लें, जिसके अंतर्गत आपको बाईस नस्लों के बारे में पढ़ना है। ऐसे करके ऐसे करके कुल जो नस्लें हो गई हैं हमारी वो हो गई हैं इकतालीस नस्लें। तो एक इम्पॉर्टेंट नोट है, उसे आपको याद रखना है। इम्पॉर्टेंट नोट क्या है कि भारत को, भारत में कुल इकतालीस गाय की नस्लों को मान्यता प्राप्त है। भारत में कुल कितनी गाय की नस्लों को मान्यता प्राप्त है? कुल इकतालीस गाय की नस्लों को मान्य, मान्यता प्राप्त है। अब ये मान्यता प्राप्त किसके द्वारा की गई है? तो एक अनुसंधान केंद्र है। किनका अनुसंधान केंद्र है? पशुओं का अनुसंधान केंद्र है, उसके द्वारा ये मान्यता प्राप्त की गई है। तो वो अनुसंधान केंद्र का नाम है आपके N B A G R. N B A G R क्या है? एक पशुओं का अनुसंधान केंद्र है जो कि कहाँ पर है आपका? करनाल में है। और अपना करनाल कहाँ पर है? हरियाणा में है। जो कहाँ पर है? करनाल में। और करनाल आपका कहाँ पर है? हरियाणा में। यहाँ से इसको क्या है, मान्यता दी गई है। ठीक है, इकतालीस गाय की नस्लों को। तो इसके आगे हम एक एक नस्ल को बहुत ही डिटेल में पढ़ने वाले हैं कि क्या उनमें उत्पत्ति कहाँ से हुई है नस्लों की और क्या उनमें विशेषताएं हैं और क्या उसकी उपलब्धता है। तो इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं, जिसके अंदर आप देख पा रहे हैं कि क्या है, गाय की कुछ तस्वीरें हैं जिसमें आपकी पहली गाय है वो है गिर नस्ल। पहली गाय की जो नस्ल है वो कौन सी नस्ल है? गिर नस्ल। तो अब गिर नस्ल देख रहे हैं किस प्रकार की दिखाई दे रही है। इसका जो रंग है वो कैसा है? लाल रंग है। तो इसके अंदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है कि इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। तो गिर गाय की जो आपको उत्पत्ति याद रखनी है वो एक गिर वन से हुई है। देखो ये जो क्षेत्र है गिर वन, इसी से इसका नाम पड़ा है गिर नस्ल। तो गिर वन, गिर वन से इसकी उत्पत्ति हुई है और गिर वन आपका कहाँ पर है? गिर वन है आपका गुजरात में। कहाँ पर है? गुजरात में। तो गुजरात के भी गिरवन के कौन से वाले क्षेत्र से हुई है? तो याद रखना है आपको काठियावाड़ी क्षेत्र से क्या हुई है, इस गाय की उत्पत्ति हुई है। तो अब बात आती है इसमें विशेषता क्या है। ठीक है, उत्पत्ति हमने देख ली, रंग हमने देख लिया, लाल रंग है। तो इसमें अब विशेषता क्या है जो हम इसे पढ़ रहे हैं। ठीक है, विशेषता इंपॉर्टेंट है, तो इसकी विशेषता को आप याद रखेंगे कि ये कैसा, इसके सींग कैसे हैं। इसके सींग जो है वो अर्धचंद्राकार हैं। सींग कैसे हैं इसके? आधे चांद के समान है, यानी अर्धचंद्राकार सींग है इसके। ठीक है, फिर बात आती है कि इसे और किस किस नाम से जाना जाता है। इसके अन्य नाम भी पूछ लिए जाते हैं। जिन जिन नस्ल के आपके अन्य नाम हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आपको याद होने चाहिए कि गिर नस्ल है, इसका अन्य नाम क्या है? निद्रालु नस्ल व शर्मीली नस्ल। क्या नाम है इसका? निद्रालु नस्ल या शर्मीली नस्ल भी इसे ही कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? उसके पीछे भी क्या है, एक रीज़न है। क्योंकि इसकी आँख देखते हैं आप, अगर रियलिटी में इसकी आँख को आप देखते हैं तो इसकी आँख की ऊपरी वाली जो पलक होती है वो कैसी है? बहुत बड़ी होती है। इस कारण से ऐसा प्रतीत होता है या ऐसा लगता है कि ये गाय क्या कर रही है, सो रही है। तो इस कारण इस गाय का नाम क्या पड़ गया? निद्रालु नस्ल। इसके अलावा ऐसा भी प्रतीत होता है कि ये गाय क्या कर रही है, शर्मा रही है, तो इस कारण से इसे शर्मीली नस्ल भी कहा जाता है। ठीक है, फिर बात आती है इसमें कि दूध उत्पादन कितना करती है, यानी इससे हमें कितना दूध प्राप्त होता है। तो दूध उत्पादन इसका आपको याद रखना है 1500 से लेकर 1800 लीटर प्रति ब्यात के करीब ये दूध उत्पादन करती है। ठीक है, फिर बात करते हैं दूसरी नस्ल की। गाय की जो दूसरी नस्ल है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि है थार पारकर नस्ल। क्या है इसका नाम? थार पारकर नस्ल। अब इस गाय का जो नाम पड़ा है, एक क्षेत्र है अपने, जैसे कि थार को पार करके ये नस्ल आई है। ठीक है, यहाँ से पड़ा है इसका नाम थार पारकर नस्ल। अब थार के पास में अपना कौन सा देश आता है? वो आता है पाकिस्तान। तो बात करते हैं इसकी उत्पत्ति की, तो इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है? पाकिस्तान से हुई है। तो पाकिस्तान के कौन से वाले प्रदेश से हुई है? पाकिस्तान के सिंध प्रदेश से इस नस्ल की उत्पत्ति हुई है। फिर इसमें विशेषताएं क्या है? इसका विशेष, इसमें विशेष बात यह है कि, कि इसका रंग कैसा होता है? सफ़ेद रंग होता है, लेकिन पूर्ण रूप से सफ़ेद रंग ना होने के कारण इसे एक अन्य नाम से भी जानते हैं। इसके रंग को हम कहते हैं दूसरा रंग। क्या बोलते हैं? दूसरा रंग। फिर बात करते हैं कि ये कितना दूध उत्पादन करती है, मिल्क प्रोडक्शन क्या है इसका।
तो इसका मिल्क प्रोडक्शन रहेगा 1600 से लेकर 2000 लीटर प्रति ब्यात। ठीक है, जिन जिन का मिल्क प्रोडक्शन या दूध उत्पादन आपको बताया जा रहा है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे भी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, तो फिर बात करते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं कि तीसरे नंबर की आपकी जो नस्ल है गाय की वो है राठी नस्ल। तो राठी नस्ल जो है एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे आपके क्वेश्चन बनता ही है। क्यों बनता है? क्योंकि इसमें देखो एक बात कही गई कि इसे क्या बोलते हैं, राजस्थान की कामधेनु कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में कि राजस्थान की कामधेनु किसे कहा जाता है, तो वो कौन सी नस्ल है आपकी, राठी नस्ल। ठीक है, सबसे पहले बात करेंगे इसकी उत्पत्ति की। तो उत्पत्ति कहाँ से हुई है इसकी? इसकी उत्पत्ति अपने राजस्थान से हुई है। राजस्थान के जिले आपको याद रखने कौन कौन से जिलों से उत्पत्ति हुई है। तो बीकानेर से, श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ से क्या हुई है, इस नस्ल की उत्पत्ति हुई है। फिर बात करते हैं कि विशेषता क्या है इसकी, ऐसा क्या विशेष कैरेक्टरिस्टिक्स है इसका। तो एक विशेष बात है इसमें कि ये किससे उत्पन्न हुई है, थार पारकर व साहीपाल से, साहीवाल से उत्पन्न क्या है, एक नस्ल है। दो गाय की नस्लें हैं, कौन सी, एक का नाम है थार पारकर जिसको अभी हमने पढ़ा है, दूसरी है आपकी साहीवाल, साहीवाल नस्ल ये वाली है आपकी। इन दोनों से उत्पन्न क्या हुई है, राठी नस्ल हुई है। और एक और इम्पॉर्टेंट बात याद रखेंगे इसमें कि विश्व में सर्वाधिक, क्या विश्व में सर्वाधिक जो खोज चल रही है या इसके बारे में ही क्या की जा रही है, खोज या की जा रही है राठी नस्ल के बारे में। ठीक है, और इसे क्या कहा जाता है, इसका अन्य नाम है राजस्थान की कामधेनु। क्या नाम है इसका, राजस्थान की कामधेनु। क्यों? क्योंकि ये स्वभाव में कैसी है, सरल है। और इसका शरीर कैसा है, आप देख पा रहे हैं शरीर कैसा है इसका, सुडौल शरीर है। इस कारण से इसे कहा जाता है राजस्थान की कामधेनु। आगे बात करते हैं कि ये दूध उत्पादन कितना करती है। तो कुछ ज़्यादा दूध उत्पादन नहीं करती है, लेकिन फिर भी इसका दूध उत्पादन पूछ लिया जाता है। तो 1200 से लेकर 1500 लीटर प्रति ब्यात क्या कर रही है, ये दूध का उत्पादन करती है। ठीक है, ये क्या थी आपकी, राठी नस्ल थी। फिर बात करते हैं फोर्थ नंबर की आपकी साहीवाल नस्ल। तो साहीवाल नस्ल के बारे में देख पा रहे हैं इसका रंग कैसा है, इसका रंग है लाल रंग। ठीक है, साहीवाल का रंग कैसा है, लाल रंग है। तो बात करते हैं इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। तो उत्पत्ति देखो इसकी हुई है पाकिस्तान से। पाकिस्तान के कौन से क्षेत्र से हुई है, तो आपको पा, पाकिस्तान का एक स्थल या स्थान याद रखना है। इस स्थान का नाम है मोंटगोमरी स्थान। कहाँ से हुई है, मोंटगोमरी स्थान से। इसके अलावा पंजाब से भी क्या हुई है, इसकी उत्पत्ति मानी जाती है। ठीक है, फिर बात करते हैं कि इसमें विशेष क्या है। तो विशेष ये है कि भारत में सर्वाधिक, क्या भारत में सर्वाधिक दूध उत्पादन करने वाली जो नस्ल है वो कौन सी है आपकी? साहीवाल है। यहाँ पर भारत की बात की जा रही है, सिर्फ राजस्थान की नहीं, पूरे भारत में जो सर्वाधिक दूध उत्पादन करती है वो कौन सी नस्ल है आपकी? साहीवाल नस्ल है। ये इसकी विशेषता है। फिर बात करते हैं उत्पादन अगर सर्वाधिक करती है तो कितना करती है? तो करती है ग्यारह सौ चौंतीस से लेकर एक इकतीस सौ चौहत्तर लीटर प्रति ब्यात, ठीक है। ये इतना दूध उत्पादन करती है, ठीक है। ये कौन सी गाय है आपकी? ये है साहीवाल। इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट नस्ल कौन सी है आपकी? वो है रेड सिंधी नस्ल। इसका नाम क्या है? रेड सिंधी नस्ल। अब रेड नाम इसका इसलिए पड़ा क्योंकि इसका रंग कैसा है? रेड है, तो इस कारण से इसे कहा गया रेड सिंधी नस्ल, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। तो उत्पत्ति की बात की जाए तो पाकिस्तान से इसकी उत्पत्ति मानी जाती है। तो पाकिस्तान का एक आपको क्षेत्र याद रखना है, कराची। कराची से क्या हुई है? इसकी उत्पत्ति हुई है। अब विशेष बात यही है इसकी कि इसका रंग कैसा होता है? इसका रंग होता है गहरा लाल। कैसा रंग है इसका? गहरा लाल। बाकी इसके दूध उत्पादन की बात की जाए तो दूध उत्पादन करती है 1100 से लेकर 2600 लीटर प्रति ब्यात। ये क्या करती है? इतना मिल्क प्रोडक्शन करती है। तो रेड सिंधी के बारे में आपको ये कुछ बातें हैं जो ध्यान में रखनी है। फिर बात करते हैं यहाँ पर आपकी सिक्स नंबर की जो नस्ल है वो है हरियाणा नस्ल। अब ये देखो, ये हरियाणा जो नाम पड़ा है इसका वो कहाँ से पड़ा है? हरियाणा से ही पड़ा है, ठीक है। हरियाणा की है ये, तो इसी से इस नस्ल का नाम हरियाणा पड़ा है। तो इस नस्ल का नाम है हरियाणा नस्ल। तो इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है? हरियाणा से तो हुई है, लेकिन इसमें कौन-कौन से जिले आपके शामिल हैं? तो एक हरियाणा का जिला है हिसार, एक है रोहतक। यहाँ से क्या हुई है? इसकी उत्पत्ति हुई है, ठीक है। फिर आप इसका रंग देख पा रहे हैं कैसा रंग है? सफ़ेद रंग है इसका, ठीक है। प्योर सफ़ेद नहीं है तो इसे हम दूसरा रंग भी कह सकते हैं। बाकी इसमें विशेष बात क्या है, विशेषता इसकी ध्यान में रखनी है आपको कि तेज चलने वाली नस्ल है। सबसे तेज चलने वाली नस्ल कौन सी है आपकी? वो है हरियाणा नस्ल। इसके बाद बात करते हैं कि पूंछ, इसकी पूंछ के अंतिम सिरे पर क्या है? काले बाल हैं, ठीक है। वैसे तो अधिकतर जो आपकी गाय देखी होगी आपने तो उसके अंतिम सिरे पर काले बाल होते हैं, लेकिन वो प्योर पूरे काले नहीं होते हैं। ये जो आपकी हरियाणा नस्ल है इसके पूंछ के अंतिम सिरे पर क्या है? काले काले बाल हैं, ठीक है। अब बात करते हैं दूध उत्पादन कितना करती है। दूध उत्पादन ये करती है आपकी हजार से लेकर 1200 लीटर प्रति ब्यात, ठीक है। जिस जिसका आपको दूध उत्पादन बताया जा रहा है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि कौन सी नस्ल थी आपकी? हरियाणा नस्ल। फिर इसके बाद करते हैं अगली नस्ल कौन सी आती है आपकी?
अगली है आपकी कांकरेज नस्ल। क्या नाम है? कांकरेज नस्ल। तो कांकरेज नस्ल को आप कॉकरोच से भी याद कर सकते हो। तो क्या नाम है इसका? कांकरेज नस्ल है। या कुछ इस प्रकार से ये दिखाई देती है। कैसा रंग है इसका? सफेद रंग है। सफेद रंग के साथ साथ इसमें काले काले धब्बे हैं, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। तो उत्पत्ति की बात की जाए तो इसकी उत्पत्ति आपको याद रखनी है गुजरात से हुई है। उत्पत्ति कहाँ से हुई है? गुजरात से हुई है। गुजरात से इसकी उत्पत्ति होती है। और ये क्या है? इसका विस्तार है। विस्तार कहाँ है इसका? राजस्थान में बात की जाए तो राजस्थान में विस्तार कहाँ पर है इसका? विस्तार है इसका जालोर में, सांचौर में और पाली और सिरोही में। कहाँ कहाँ पर विस्तार है इसका? जालोर, सांचौर, पाली, सिरोही, ठीक है। अब इसमें विशेषता क्या है, क्या इसकी कैरेक्टरिस्टिक है? तो फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक है कि ये कैसी है, ये सवाई चाल चलने वाली नस्ल है। अब सवाई का अर्थ क्या होता है? देखो घूमर नृत्य होता है। घूमर नृत्य के बारे में आप सभी ने सुना है। तो घूमर नृत्य में जब महिलाएं या डांस करती हैं तो वो कैसे स्टेप बाय स्टेप क्या रखती है, कदम रखती है, तो उसे कहते हैं सवाई चाल। जिसे हम कह सकते हैं कि क्या करती है गाय, सवाई चाल चलती है। सेकंड बात करेंगे कि भारतीय गाँव गायों में सबसे भारी नस्ल, क्या भारतीय गायों में सबसे भारी नस्ल इसे माना जाता है। ये आठवें नंबर की गाय थी आपकी कांकरेज। फिर बात करते हैं सॉरी सातवें नंबर की, फिर आठवें नंबर की बात करते हैं नागौरी नस्ल। कौन सी नस्ल? नागौरी नस्ल। देखो नाम जो पड़ा है इसका, एक स्थान है उस पर ही इस नस्ल का क्या पड़ा है, नाम पड़ा है। क्या नाम है इसका? नागौरी नस्ल। अब उत्पत्ति की बात की जाए, उत्पत्ति कहाँ से हुई इसकी? तो नागौर से हुई है, डीडवाना से हुई है और कुचामन से इसकी उत्पत्ति हुई है। अब क्या विशेष गुण है इसमें? विशेषता हो जाएगी इसकी कि आंखें कैसी हैं इसकी, चमकदार हैं, दिखाई दे रही है आंखें कितनी चमक रही हैं इसकी। अगर आप इसको रियलिटी में देखेंगे तो काफी चमकदार इसकी आंखें होती हैं। फिर इसके अलावा एक और गुण होता है इसके अंदर, तेज दौड़ने वाली नस्ल है ये। कैसी? एकदम तेज दौड़ने वाली क्या है ये नस्ल है। इसके बारे में ये बातें हैं जो आपको याद रखनी है। दूध उत्पादन आपको जिस जिसका बताया है उसी का याद में रखना है, ठीक है। ये इसकी इंपॉर्टेंट बातें हैं, आपको याद रखनी है, ठीक है। आगे बात की जाए, अगली नस्ल है आपकी मेवाती नस्ल। कौन सी नस्ल है? मेवाती नस्ल। मेवाती नस्ल कुछ इस प्रकार की दिखाई देती है, आपको यहाँ पर फोटो दिखाई दे रहा होगा। अब बात करते हैं इसकी उत्पत्ति की। उत्पत्ति कहाँ से हुई है इसकी? इसकी उत्पत्ति हुई है उत्तर प्रदेश से। कहाँ से? उत्तर प्रदेश से। अब उत्तर प्रदेश में एक जिला पड़ता है आपका कौन सा? मथुरा। मथुरा से क्या हुई है इसकी उत्पत्ति हुई है। फिर बात करते हैं राजस्थान में। राजस्थान में कहाँ पर इसका विस्तार है? तो विस्तार है इसका भरतपुर में और अलवर, अलवर में। कहाँ पर? भरतपुर में, अलवर में क्या है इसका विस्तार है। फिर बात की जाए इसकी विशेषता की कि क्या विशेष गुण है इसके अंदर, तो देखो इसका माथा जो है आगे की ओर उभरा हुआ है। ये देखो इसका माथा जो है आगे की ओर उभरा हुआ है, निकला हुआ बोल सकते हैं। चेहरा कैसा है इसका? चेहरा है इसका लंबा। चेहरा कैसा है इसका? लंबा है। ये थी आपकी मेवाती नस्ल। फिर बात की जाए दसवें नंबर की जो नस्ल है आपकी, वो है मालवी नस्ल। अब मालवी नस्ल जो है इसका उत्पत्ति कहाँ से हुई है? रंग आप देख पा रहे हैं सफेद रंग है या दूसरा रंग कह सकते हैं इसे, ठीक है। उत्पत्ति उसकी, उत्पत्ति हुई है इसकी मालवा क्षेत्र से। कहाँ से? मालवा क्षेत्र से। मालवा क्षेत्र कहाँ पे आपका? मध्य प्रदेश में। वहां से क्या हुई है, इस नस्ल की उत्पत्ति हुई है। फिर बात की जाए राजस्थान की, राजस्थान में इसका विस्तार कहाँ पर है? तो राजस्थान के एक जिले को याद रखना है आपको, झालावाड़। झालावाड़ से क्या हुई है, झालावाड़ में क्या है इसका विस्तार है, ठीक है। फिर विशेष बात क्या है इसके अंदर? विशेष ये है कि इसके जो कान होंगे, कान कैसे होते हैं इसके? नुकीले होते हैं। कान कैसे हैं? नुकीले हैं। पूंछ कैसी है इसकी? लंबी है। दो विशेष गुण है इसके अंदर, पहला कान नुकीले हैं और दूसरा है पूंछ कैसी है इसकी? लंबी है। तो ये आपकी लास्ट थी कौन सी? मालवी नस्ल, ठीक है। इतनी बात समझ में आपकी आ गई होगी। फिर आगे बात करते हैं, ये है आपकी मोस्ट इम्पॉर्टेंट, वैसे तो ये आपकी विश्व की गाय है, विश्व नस्ल है, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन आपका अवश्य बनता है, इसलिए इसे अलग से बताया गया है। ये इसका नाम है हॉलस्टीन फ्रीजियन। क्या नाम है इसका? हॉलस्टीन फ्रीजियन। ओके, विश्व में सब, विश्व की सबसे भारी नस्ल है। पूछ सकता है विश्व की सबसे भारी नस्ल कौन सी है, तो वो कौन सी है आपकी? हॉलस्टीन फ्रीजियन। फिर बात की जाए कि विश्व में सर्वाधिक दूध उत्पादन करने वाली नस्ल, अब सबसे ज़्यादा जो दूध उत्पादन हमको सबसे ज़्यादा जिस गाय से दूध मिलता है वह कौन सी है? वो है आपकी हॉलस्टीन फ्रीजियन, जिसे हम एच एफ बोलते हैं। एच एफ भी इसका शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। फिर बात की जाए इसके शरीर की, शरीर कैसा है इसका? त्रिकोणाकार। शरीर कैसा है इसका? त्रिकोणाकार। और बात की जाए दूध उत्पादन की, तो दूध उत्पादन अगर सर्वाधिक करती है तो कितना दूध उत्पादन करती है ये? 6000 लीटर प्रति ब्यात। कितना करिए? 6000 लीटर प्रति ब्यात। अब ब्यात का अर्थ है 10 महीने का समय, ठीक है। ये कौन सी थी आपकी विश्व की सबसे सर्वाधिक भारी नस्ल। तो यहाँ पर हम समाप्त करते हैं आज के हमारे इस टॉपिक को। होप आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए। Okay, thank you, have a nice day.